आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जो है SBI bank में आई हुई है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, राइट। और इसमें हम लोग सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे। और यदि आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको एवरीडे government job से रिलेटेड नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे, आप जो है फॉर्म फिल या फिर पेमेंट करोगे 9 दिसंबर से 29 दिसंबर तक, राइट। और ऑनलाइन टेस्ट का कॉल लेटर आप जो है यहाँ पे 12 जनवरी को डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो रेगुलर वैकेंसीज़ यहाँ पे स्टेट वाइज वैकेंसीज़ को फैक्टर कर दिया गया है। रेगुलर वैकेंसीज टोटल देखें तो यहाँ पे 1100 वैकेंसीज़ हैं, जिसको यहाँ पे स्टेट वाइज यहाँ पे जो है फैक्टर कर दिया गया है। और बैकलॉग वैकेंसीज देखें तो इसमें टोटल 126 वैकेंसीज हैं, जिसको स्टेट वाइज फैक्टर कर दिया गया है। आप इसको अच्छे से चेक कर लेना। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है, यहाँ पे देख लेंगे हम लोग क्वालिफिकेशन। तो इसमें जो है ग्रेजुएट स्टूडेंट फॉर्म फिल कर सकता है, any graduate student form fill कर सकता है, राइट। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे एज, तो एज आप 21 से 30 ईयर तक फॉर्म फिल कर सकते हो। एज में कुछ छूट मिलेगा यदि आप रिजर्वेशन कैटेगरी में आते हो तो। और यहाँ पे देख लेंगे आपका जो है एक्सपीरियंस, तो मिनिमम 2 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, राइट। ऑफिसर पोस्ट में आपका जो है कोई भी कॉमर्शियल बैंक या फिर कोई भी रीजनल रूरल बैंक में होना चाहिए, राइट। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है सिलेक्शन प्रोसेस, तो इसमें जो है आपका ऑनलाइन रिटन टेस्ट होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट होगा और इंटरव्यू होगा। इसके बेसिस पे यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे रिटन टेस्ट, तो इसमें जो है इंग्लिश लैंग्वेज से 30 क्वेश्चन 30 नंबर का 30 मिनट दिया जाएगा। और यहाँ पे बैंकिंग नॉलेज में देखें तो 40 क्वेश्चन 40 नंबर का होगा और 40 मिनट्स आपको टाइम दिए जाएंगे। और जनरल अवेयरनेस या फिर इकोनॉमी में देखें तो इसमें जो है 30 क्वेश्चन 30 नंबर का होगा, राइट। और यहाँ पे आपका जो है 30 मिनट्स आपको दिए जाएंगे। और कंप्यूटर एप्टीट्यूड में देखें तो इसमें 20 क्वेश्चन होगा 20 नंबर का और ट्वेंटी, 20 मिनट्स टोटल दिए जाएंगे, राइट। आपका जो है यहाँ पे कंप्यूटर एप्टीट्यूड के लिए टोटल आपका 120 क्वेश्चन होगा और 120 नंबर का और 2 घंटे टोटल टाइम आपको दिए जाएंगे। और यहाँ पे आपका जो है डिस्क्रिप्टिव टेस्ट जो होगा वो आपका 50 नंबर का होगा, राइट, और 30 मिनट्स आपको दिए जाएंगे। और यहाँ पे जो है निगेटिव नंबर नहीं है, आप जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट दोगे उसमें कोई भी निगेटिव नंबर नहीं है, राइट। और आपका जो है इंटरव्यू होगा, राइट, इंटरव्यू 50 नंबर का होगा। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे सैलरी, तो बेसिक सैलरी आपका जो है thirty six thousand per month की होगी। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे एप्लीकेशन फ़ी, तो इसमें जो है S C S T P W D वाले के लिए कोई भी फ़ी नहीं होगा, वो फ्री में फॉर्म फिल कर सकते हैं। और जो student general E W S O B C category में आते हैं उसके लिए seven hundred fifty rupees application fee होगा, राइट। और यहाँ पे आपको फॉर्म फिल करने में क्या-क्या डॉक्यूमेंट देना है यहाँ पे दिया हुआ है, आप इसको अच्छे से चेक कर लेना। और यहाँ पे आपको जो है इस वेबसाइट पे जाके फॉर्म को रजिस्टर करना है एंड then form fill करना है। और यदि आपको फॉर्म फिल करने में कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको सजेस्ट करूँगा। और यहाँ पे देख सकते हो आपका जो है सेंटर है 44 आई थिंक यहाँ पे सेंटर है, इसमें से आ, कहीं पर भी आपका सेंटर हो सकता है। और हो सकता है कि यहाँ पे आपको फॉर्म फिल करने वक्त सेंटर सेलेक्ट करने दे, राइट। और, और इस नोटिफिकेशन में कुछ नहीं है। और यदि आपको इस नोटिफिकेशन में कोई भी डाउट होता है फॉर्म फिल करने में हो या इस नोटिफिकेशन के बारे में, तो आप कमेंट कर सकते हो। तो thank you for watching this video.